नमस्कार दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मध्य प्रदेश शासन की कल्याणकारी योजनाएं। अभी हाल फिलहाल में एमपी गवर्नमेंट में जो नई भी योजनाएं आई हैं या जो रनिंग स्कीम्स चल रही हैं, उन योजनाओं से संबंधित जो बेसिक लाइंस के क्वेश्चंस होते हैं वो सब हम आज इस वीडियो में जो है वो तैयार करने की कोशिश करेंगे। अगर आप एमपीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या एमपीपीएससी के द्वारा लिए जाने वाले कोई भी एग्जाम जैसे DSP radio, assistant registrar, ADPO, या अगर कहा जाए कि व्यापम के या अदर जो स्टेट लेवल के एग्जाम्स हैं उनकी तैयारी कर रहे हैं, तो ये टॉपिक आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकता है। है एमसीक्यू के फॉर्म में पूरे क्वेश्चंस, लेकिन कोशिश मैंने ये करी कि हर एक क्वेश्चन को डिस्क्रिप्टिव समझाने की कोशिश करूं आपको। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। अब हमारा जो पहला जो क्वेश्चन है, एक सेकंड इसको थोड़ा सा स्क्रीन को छोटा कर देता हूं यहाँ। पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश शासन द्वारा संचालित लाडली लक्ष्मी योजना के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? इस योजना की शुरुआत 1 अप्रैल 2007 को की गई, ये बिल्कुल सही है। योजना के क्रियान्वयन के लिए मध्य प्रदेश लाडली लक्ष्मी बालिका प्रोत्साहन अधिनियम 2018 पारित किया गया, ये भी बिल्कुल सही है। मध्य प्रदेश लाडली लक्ष्मी बालिका प्रोत्साहन नियम 2020 में बनाए गए, ये भी बिल्कुल सही है। और लाडली लक्ष्मी 2.0 योजना की शुरुआत 1 अप्रैल 2022 को हुई, ये बिल्कुल गलत है। ठीक है, पहले तो देखिए जो लाडली लक्ष्मी 2.0 योजना है वो कब शुरू हुई है? 8 मई 2022 को शुरू हुई है। यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ एट्थ ऑफ मई 2022। देखिए मध्य प्रदेश के अंदर अगर कहा जाए बालिकाओं के जन्म के प्रति जो ठीक है एक रवैया है उसको सकारात्मक लाना, लिंगानुपात को बढ़ावा देना, उनके स्वास्थ्य, उनके शैक्षणिक स्तर में सुधार आदि के लिए हमने लाडली लक्ष्मी योजना शुरू करी। और इस योजना का लाभ हर उस बच्ची को मिला जिसका जन्म 1 जनवरी 2006 या उसके बाद हुआ। ठीक है, ये ध्यान रखिए। हालांकि उसमें कुछ क्लॉज ऐसे होते हैं कि सबको नहीं मिल पाता, जैसे इनकम टैक्स पेयर हैं तो उसको लाभ नहीं मिलेगा, ऐसा मत समझना कि सभी को लाभ मिलता है। तो सरकार ने शुरू किया, उद्देश्य यही था। उसके पीछे के कई कारण हैं, जैसे आप 2011 की जनगणना देखेंगे तो उसमें जो चाइल्ड सेक्स रेशियो है मध्य प्रदेश का, यानी शिशु लिंगानुपात, वो बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, 918 है। आप सोचिए, तो 918 को तो हम बिल्कुल भी जो है वो अच्छा जो है वो चाइल्ड सेक्स रेशियो जो है वो मान ही नहीं सकते। ठीक, ये एक तो कैसे इसमें सुधार हो, तो इसी को सुधार के लिए हमने ये प्रक्रिया जो है वो अपनाई। अब सरकार ने क्या करा, 8 मई 2022 को एक नई योजना लेकर आई है, लाडली लक्ष्मी 2.0। इसमें क्या करा है कि 12वीं पास होने के बाद जब कोई बच्ची स्नातक पाठ्यक्रम में प्रवेश लेती है या कोई व्यावसायिक पाठ्यक्रम, व्यावसायिक पाठ्यक्रम भी लेकिन कम से कम दो साल वाला व्यावसायिक पाठ्यक्रम होना चाहिए, तो उसको पच्चीस हजार रुपए जो है वो दिया जाएगा, जिससे कि वो अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सके। दो किस्तों में मिलेगा वो पच्चीस हजार रुपए, यानी साढ़े बारह, साढ़े बारह, ठीक है, आप याद रखो। तो एक तो वो लाडली लक्ष्मी योजना अलग से चल रही है, उसमें एक लाख अठारह हजार रुपए तो श्योर गारंटी है सरकार की। यहाँ पर ये लाडली लक्ष्मी ओरिजिनल जो योजना थी, और ये जो 2.0 शुरू हुई है इसमें हमने क्या कर दिया, हायर एजुकेशन के लिए कितना रुपए की बात कर दी, पच्चीस हजार, जिसको दो इंस्टॉलमेंट में देने की जो है वो बात हमने कही। ये एक जो है वो आ, आ, पता होना चाहिए। प्लस एक चीज और, जब ये लाडली लक्ष्मी 2.0 की शुरुआत हुई तो सरकार ने ये कहा कि हर साल हम दो से ग्यारह मई, यानी दो से ग्यारह मई मई तक, ये भी क्वेश्चन आ सकता है, लाडली लक्ष्मी उत्सव मनाएंगे, है ना, पंचायत लेवल पर और अन्य स्तरों पर हम लाडली लक्ष्मी उत्सव जो है वो मनाएंगे। उसमें बच्चियों के जन्म के प्रति सकारात्मक रवैया अपनाना, ठीक है, लिंगानुपात में सुधार, शैक्षणिक स्वास्थ्य संबंधी सुधार आदि जो भी कार्यक्रम हम चला सकते हैं वो सब चलाएंगे। तो कोई पूछेगा लाडली लक्ष्मी, यहाँ लिख दे रहा हूं ना, लाडली लक्ष्मी उत्सव का जो है वो ये दो सौ ग्यारह, लाडली लक्ष्मी टू पॉइंट जीरो ये आठ मई, ठीक है, टोटल अमाउंट पच्चीस हजार रुपए। पुरानी वाली जो ओरिजिनल स्कीम थी वो एक जनवरी दो हजार छह से, उसमें अमाउंट कितना है, श्योर अमाउंट जो है वो कितना है, एक लाख अठारह हजार। क्या इस योजना के फायदे मिले? बिल्कुल मिले, ठीक है। ये कैसे मिले कि जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे होता है ना, तो अभी दो हज़ार उन्नीस से इक्कीस का जो सर्वे था उसमें जो चाइल्ड सेक्स रेशो है, यानी बाय बर्थ पर, जन्म के आधार पर जो चाइल्ड पॉपुलेशन है, वो हमारे मध्य प्रदेश में अब 959 हो गई है, सॉरी 956 हो गई है, जो 2015-16 के आंकड़ों में 927 थी। यानी हम कहीं ना कहीं बहुत अच्छे से आगे बढ़ रहे हैं। यानी जो मैं लाइन बोल रहा हूँ वो समझो कि जब नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे हुआ था 2015-16 के दौरान, उसमें ये जो आंकड़ा बढ़कर हो गया था 927, अब वो बढ़कर कितना हो गया, अभी जो रिपोर्ट आई है नौ सौ छप्पन। ये नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे जो है वो दो जो फिफ्थ है उसमें, तो ये तो अच्छा है कदम, यानी सरकार के प्रयास बिल्कुल सार्थक और सकारात्मक हमको जो है वो दिख रहे हैं, इसमें कोई दो राय की बात नहीं है, ठीक है। चलिए अगले के ऊपर आ जाते हैं। राज्य की चिन्हित राज्य की चिन्हित हितग्राही मूलक योजनाओं का लाभ पात्र हितग्राहियों को दिलाए जाने हेतु मुख्यमंत्री जनसेवा अभियान किस अवधि से किस अवधि तक चलाया जा रहा है? पहला है पंद्रह अगस्त दो हज़ार बाईस से एक नवंबर दो हज़ार बाईस, दूसरा है सत्रह सितंबर से इकतीस अक्टूबर, तीसरा है एक सितंबर से इकतीस अक्टूबर, चौथा है एक अक्टूबर से इकतीस अक्टूबर। तो आंसर है सत्रह सितंबर से इकतीस अक्टूबर। समझिए क्या है, देखिए मध्य प्रदेश शासन जितनी भी योजनाएं चलाती।
उन योजनाओं का लाभ उन हितग्राहियों तक को मिल जाए। जितनी भी योजनाएं भी मध्य प्रदेश शासन चला रही है, जैसे संबल योजना चला रही है, ये अगर कहा जाए जो जस्ट इसके पहले आपने जो है वो लाडली लक्ष्मी योजना देखी, ऐसी योजना चला रही है, इन सब योजनाओं का लाभ उस हितग्राही को कैसे मिलेगा, उसके लिए हमने ये योजना शुरू करी। और इस योजना की खासियत, ये क्वेश्चन क्यों गलत होगा, जनरली जब हम मध्य प्रदेश सरकार की योजनाओं की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में दो तीन डेट आती है। या तो आता है एक नवंबर क्योंकि राज्य की स्थापना दिवस है, या आता है पच्चीस सितंबर दीनदयाल उपाध्याय जी का जन्म है, या आता है पच्चीस दिसंबर, ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्म है। अब है सत्रह सितंबर, तो सत्रह सितंबर को दो दिन, इस बार के सत्रह सितंबर की दो डेट याद है। एक तो कूनो पालन का याद रखना है सेंचुरी का कि चीते छोड़े, दूसरा जो है वो सत्रह सितंबर में आपको याद होगा कि प्रधानमंत्री जी का जन्मदिन रहता है, तो उसी दिन ये योजना जो है वो मध्य प्रदेश सरकार ने शुरू करी। तो ये इसके इतने होर्डिंग्स लगे हैं भोपाल में और भी जिलों में लगे हैं, लेकिन मैं तो चूंकि भोपाल में हूं तो भोपाल में देख रहा हूं। इससे सिद्ध है कि ये क्वेश्चन आने वाले एग्जाम में अपनी एक वेटेज जो है वो बनाएगा ही बनाएगा और कंफ्यूजन बहुत क्रिएट करेगा कि किस दिन शुरू हुई, तो इसमें ये क्वेश्चन जो है वो बन सकता है। अगला, मुख्यमंत्री राशन आपके ग्राम योजना से संबंधित निम्न में से कौन सा कथन सही सम्मिलित नहीं है? पहला, इस योजना की शुरुआत 15 नवंबर 2021 को की गई, बिल्कुल सही। इस योजना के तहत मध्य प्रदेश के जनजातीय विकास खंडों में वाहन के द्वारा राशन उपलब्ध कराया जाएगा, ये भी बिल्कुल सही। इस योजना के पहले चरण में मध्य प्रदेश के 16 जिलों के चौहत्तर विकास खंडों के 7,511 गांव लाभान्वित होंगे, ये भी बिल्कुल सही। इस योजना के दूसरे चरण में मध्य प्रदेश के सभी बावन जिलों के गांव इसमें लाभान्वित होंगे, ये बिल्कुल गलत। देखिए, पहले तो ये याद रखिएगा ये योजना आई कब, 15 नवंबर 2021 को प्रधानमंत्री जी भोपाल आए थे, ये कमलापति स्टेशन का उद्घाटन करने, मॉडल स्टेशन का। उस समय कई सारी योजनाएं उनके द्वारा, ठीक है, लॉन्च कराई गई, जैसे sickle cell sickle cell anaemia mission जो है वो मध्य प्रदेश शासन ने, उसी दौरान मुख्यमंत्री राशन आपके ग्राम योजना भी आई। चूंकि वो जनजाति दिवस का कार्यक्रम था, ये योजना भी जनजातीय विकास खंडों से, ट्राइबल, आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि मध्य प्रदेश में 313 ब्लॉक हैं, यानी कुल विकास खंड हमारे पास 313 है। इन 313 में से 89 ट्राइबल है, तो सीधी सी बात है बावन जिलों तक तो योजना कभी भी क्रियान्वित नहीं होगी। उन ट्राइबल ब्लॉक्स में हम व्हीकल्स के माध्यम से उनको अनाज उपलब्ध कराएंगे, ठीक है। यहाँ पर अगर कहा जाए छुट्टी वाले दिन छोड़ दो, यानी 24-25 दिन एक औसत आप मान लो कि उतने दिन वो व्हीकल्स जाएंगे और उनसे उनको जो है वो अनाज उपलब्ध कराया जाएगा, जिससे राशन की लंबी लंबी लाइन में उनको लगना ना पड़े। तो ये योजना केवल ट्राइबल बहुल ब्लॉक्स के लिए, ये पहले दिमाग में रख लेना, यानी जनजातीय विकास खंडों के लिए योजना है, बाकी विकास खंडों के लिए ये योजना जो है वो नहीं चलाई जा रही है। ये कभी आ जाए तो ये याद रखिएगा एग्जाम में यहाँ पर, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं।
निम्न में से किस जनजाति को आहार अनुदान योजना में शामिल नहीं किया गया? बेगा, भारिया, अगरिया, सहारिया। ठीक है, तो आंसर जो है वो है अगरिया। एक्चुअल समझिए, मध्य प्रदेश शासन ने 2017-18 में ये योजना शुरू करी थी। उद्देश्य ये था कि जो मध्य प्रदेश की पिछड़ी जनजातियां हैं, ये विशेष पिछड़ी जनजातियों में तीन जनजातियां आती हैं, बेगा, भारिया और सहारिया। ये मध्य प्रदेश की विशेष पिछड़ी जनजाति है। इन पिछड़ी जनजातियों में जो महिलाओं में कुपोषण है, उस कुपोषण को हम कैसे कम करेंगे? तो सरकार ने ये डिसीजन लिया है कि एक काम करते हैं, जनजातीय कार्य विभाग के सहयोग से इसको चलाते हैं। तो उन्होंने क्या करा कि जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो जिले थे, शुरुआत में जो फर्स्ट फेज था उसमें जैसे उन्होंने कहा जो जिले हैं जैसे डिंडोरी, बालाघाट, छिंदवाड़ा, झाबुआ, अलीराजपुर, ऐसे जो विशेष पिछड़ी जनजातियां जहां ज्यादा हैं, खासकर अगर कहा जाए कि झाबुआ, अलीराजपुर इसमें मूल रूप से नहीं है क्योंकि वहां पर विशेष पिछड़ी जनजाति नहीं है। विशेष पिछड़ी जनजाति जैसे सहारिया, तो ग्वालियर, गुना, अशोकनगर, दतिया, इसके आसपास सहारिया मिल जाएगी। बेगा तो मंडला, डिंडोरी, बालाघाट, छिंदवाड़ा, तो चौदह जिले उसमें उन्होंने लिए। और इन चौदह जिलों में उन्होंने कहा कि भाई जो परिवार की जो मुखिया महिला होगी उसको हम जो है वो प्रतिमाह एक हजार रुपए देंगे पोषण आहार के रूप, जिससे कि कम से कम हम उन परिवारों को कुपोषण से जो है वो बाहर निकाल सके। तो इस तरह से हमने जो है वो ये कहा कि चौदह जिलों में ये योजना है। और कोई पूछेगा कि ये चौदह जिले कौन से हैं, तो वो जिले हैं जहां विशेष पिछड़ी जनजाति जैसे बेगा, तो यहाँ पर लिख दूं जैसे मंडला हो, हो सकता है, डिंडोरी हो सकता है, ठीक है, बालाघाट हो सकता है, ठीक है, ये आपको मालूम होगा, उमरिया हो सकता है, अनूपपुर हो सकता है, शहडोल हो सकता है, यहाँ बेगा ट्राइब्स मिल जाएगी। भारिया सबको मालूम है, छिंदवाड़ा और उसके आसपास का जो बेल्ट है वहां भारिया मिल जाएगी, ठीक है। सहारिया तो ग्वालियर, भिंड, मुरैना, शिवपुरी, अशोकनगर, गुना, इन जिलों को अपन कह सकते हैं कि सहारिया ट्राइब यहाँ पाई जाती है। तो इस तरह से ये योजना आपको मालूम है, ये भी जनजातीय उससे संबंधित है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? अब आपको ये क्यों ले लिया, क्योंकि ये राज्य ही क्रिया संचालित करवा रही है इसको, है ना, है केंद्र की, बट राज्य का भी एक इंपॉर्टेंट रोल है। और ऐसी योजनाओं के क्वेश्चन बहुत गलत होते हैं क्योंकि इसके फैक्ट्स हम लोग कई बार जो है वो छोड़ के जो है वो चले जाते हैं। और ये दो बार MPPSC में क्वेश्चन जो है वो आ चुका है अभी एग्जाम्स में, इसलिए लिया। पहला कि योजना छोटे सीमांत किसानों को आर्थिक सहायता पहुंचाने के लिए है जिनके पास दो हेक्टेयर से कम भूमि है, तो ये बिल्कुल सही है। योजना एक दिसंबर 2017 को लागू की गई, ये बिल्कुल गलत है। ये योजना लागू हुई थी एक दिसंबर 2018 को।
योजना के तहत सभी किसानों को न्यूनतम आय सहायता के रूप में प्रतिवर्ष छह हजार रुपए मिलेंगे जो आ रहे हैं योजना के अंतर्गत वो, और प्रत्येक चार माह के अंतराल पे दो हजार रुपए की जो है वो सहायता राशि दी जाएगी। ये भी बिल्कुल सही है। यानी हम ये कह सकते हैं कि योजना, अब इसमें जो है वो याद रखिएगा, योजना का जो लाभ है वो हर एक किसान को जो है वो नहीं मिलेगा। मतलब आप सोचोगे जितने किसान हैं सबको मिल जाए, नहीं, ये हैं छोटे और सीमांत किसान। अब आप कहोगे छोटे और सीमांत किसान जो है वो अगर कहा जाए कि किसको कहेंगे, तो हमेशा याद रखिएगा कि जब हम किसानों की बात करते हैं ना, तो किसानों के पांच तरह से उनको क्लासिफाई करते हैं, ठीक है। मतलब उनकी जमीन जो लैंड होल्डिंग है किसान के पास, उसके आधार पर कोई पूछे कि किसान कितने प्रकार से वर्गीकृत कर रहे हैं हम लोग, तो पांच तरह से किसान को जो है वो वर्गीकृत कर रहे हैं। सबसे पहला, जिसके पास सबसे कम जो है वो लैंड होल्डिंग है, उसको अपन बोलते हैं सीमांत किसान। मैं लिख दे रहा हूं फटाक से, सीमांत किसान। सीमांत किसान के पास एक हेक्टेयर से कम जमीन होती है, एक हेक्टेयर से कम जमीन वाला जो है वो किसान कहलाता है सीमांत। स्मॉल, एक से दो हेक्टेयर तक की जो जमीन होती है उसको अपन बोलते हैं स्मॉल यानी छोटा। फिर स्मॉल के बाद आता है सेमी मीडियम, दो से चार हेक्टेयर जमीन वाला जो किसान होता है उसको सेमी मीडियम बोलते हैं। मीडियम चार से दस हेक्टेयर, और फिर लार्ज फार्मर्स तो दस हेक्टेयर से ज्यादा जिनके पास जमीन है लार्ज फार्मर। तो सरकार की योजना केवल स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स के लिए, यानी जिनके पास दो हेक्टेयर, यानी मार्जिनल में कौन हो गए सीमांत में एक हेक्टेयर से कम वाले, और स्मॉल में कौन हो गए एक हेक्टेयर से दो हेक्टेयर वाले, उनके लिए ये योजना है, ये भी याद रखिएगा। और डेट जो मैंने बताई कि एक दिसंबर दो हजार अठारह, ये याद रखना है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो सही सुमिलित नहीं है? पहला, पंख अभियान चौबीस जनवरी दो हजार इक्कीस, बिल्कुल सही। मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना तेरह मार्च दो हजार इक्कीस, ये भी सही। मुख्यमंत्री कोविड उपचार योजना सात मई दो हजार इक्कीस, ये भी सही। मिशन ग्रामोदय योजना एक नवंबर दो हजार इक्कीस, ये बिल्कुल गलत। ठीक है, मिशन ग्रामोदय योजना जो है वो शुरू हुई थी अठारह मार्च दो हजार इक्कीस को, ये ध्यान रखना ना। अब इस चारों के बारे में थोड़ा थोड़ा जो है वो मैं आपको जो है वो बता दे रहा हूं। जैसे नंबर वन आपका है पंख अभियान। तो वुमन एम्पावरमेंट, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और महिला सशक्तिकरण की दिशा में पंख अभियान एक बहुत बहुत ही ज्यादा अगर कहा जाए इंपॉर्टेंट स्कीम मध्य प्रदेश शासन की मानी जा सकती है। ठीक है, आपको मालूम है कि 24 जनवरी को हम हर साल जो है वो गर्ल चाइल्ड डे यानी राष्ट्रीय बेटी दिवस जो है वो मनाते हैं, और इसी समय बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के अंतर्गत ये योजना आई। मतलब योजना किसके अंतर्गत है? पंख पहले हो गया बेटी बचाओ, यहाँ लिख दे रहा हूं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ।
के अंतर्गत यहाँ पर। अब ये पंख योजना, पंख क्या है मतलब? मतलब इसमें भी ये ध्यान रखना है, महिलाओं की सुरक्षा के लिए उन्होंने पंख शब्द का प्रयोग किया। ये पंख वर्ड का भी अपना मीनिंग है, यहाँ लिख दे रहा हूं पंख। पी जो है वो है आम भाषा में प्रोटेक्शन, यहाँ पर यहाँ लिख दे रहा हूँ प्रोटेक्शन। वैसे तो इंग्लिश भी वर्ड याद रखिएगा तो ज्यादा अच्छा। पी से प्रोटेक्शन हो गया, ए जो है वो उससे हो गया अवेयरनेस, यहाँ लिख दे रहा हूँ अवेयरनेस, ठीक है, ये मतलब ए से अवेयरनेस हो गया। एन से जो है हो गया आपका न्यूट्रिशन, भाई न्यूट्रिशन की तो जरूरत ही है ना, न्यूट्रिशन, यहाँ पर ये न्यूट्रिशन लिखा, ये यू है यहाँ, ठीक है, ये न्यूट्रिशन हो गया। के से क्या हो गया, नॉलेज। अगर हम बच्चियों के अंदर ज्ञान का संचार करेंगे तो वो आत्मनिर्भर होंगी, अपने अधिकारों के प्रति जो है वो सजग होंगी। और एच एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम जो होती है वो हेल्थ इश्यूज की होती है, हेल्थ एंड हाइजीन संबंधी यहाँ पर। तो हम माने प्रोटेक्शन, अवेयरनेस, न्यूट्रिशन, नॉलेज और हेल्थ को अगर हमें बढ़ावा देना है तो यानी उनमें हम सीधी सी बात करें सुरक्षा, जागरूकता, पोषण, ज्ञान और स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के लिए मध्य प्रदेश शासन ने राष्ट्रीय गर्ल चाइल्ड डे के दिन ये योजना शुरू करी। दूसरा, स्वरोजगार के लिए जो दूसरी योजना है वो है मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना। इसमें आपको स्वरोजगार के लिए फंड्स मिलेंगे, जैसे ऑलरेडी आपके मुद्रा लोन चल रहा है, इस तरह के आपको जो है वो फंड्स या लोन दिए जाएंगे। कोविड उपचार योजना तो ऐसे सबको पता है। मिशन ग्रामोदय, अब मिशन ग्रामोदय क्या है वो समझ लेते हैं। यहाँ पर आपको मालूम होगा कि भारत में दो तरह की योजनाएं वर्तमान चली है ना, मिशन नगरोदय, मिशन ग्रामोदय। अभी सबसे बड़ी समस्या क्या है, मकान। क्यों? क्योंकि देखो अगर आपके पास पक्का मकान होगा ना तो आपके पास बिजली की समस्या खत्म हो जाएगी, फ्रेश वाटर, टैप से वाटर, अगर मकान होगा तभी तो नल कनेक्शन लगेगा ना, टैप से वाटर की जो है वो समस्या खत्म हो जाएगी। यानी health, sanitation, fresh drinking water, electricity, ये एक मकान से ये समस्याएं आप अपनी दूर कर सकते हो। इसके लिए इंदिरा जी के समय से ही योजनाएं चली आ रही, जैसे इंदिरा आवास योजना, वर्तमान में प्रधानमंत्री आवास योजना इस दिशा में चल रही है। तो इसी प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत ये जो योजना चल रही है, उसी के तहत मध्य प्रदेश शासन ने मिशन जो है वो ग्रामोदय शुरू किया धार से, ये याद रखना। और मिशन ग्रामोदय हुआ था 18 मार्च 2021 को। इसमें प्रधानमंत्री जो आवास योजना ग्रामीण, दो तरह की योजना, एक है प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी और एक है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण। उस प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत जो है जिन लोगों को मतलब एक लाख पच्चीस हजार हितग्राहियों को, मतलब कोई पूछेगा कि कितने हितग्राहियों को जो है वो इसमें मकान जो है वो दिए गए, तो एक लाख पच्चीस हजार हितग्राही जो है उनको मकान की चाबी दी गई। खुद मुख्यमंत्री जी धार में उस कार्यक्रम में जो उपस्थित थे, बाकी तो वो पूरा बाकी जो भी उसमें लीडर्स थे, क्योंकि उस समय कोविड के इशू थे तो बाकी सब तो जो है वो वर्चुअल मोड पे चल रहा था, लेकिन इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री जी जो है वो धार गए थे।
तो इस तरह से जो है वो अगर कहा जाए ये एक योजना जो है वो इंपॉर्टेंट हो सकती है या इससे क्वेश्चन आ सकते हैं। अगला है मध्य प्रदेश शासन द्वारा निशाक्त जन विवाह प्रोत्साहन योजना किस वर्ष शुरू की गई? 2008, 10, 12, 16। 2008 में निशाक्त जनों से जुड़ी हुई या दिव्यांग जनों से जुड़ी हुई समस्याएं, जैसे विवाह में आ रही समस्याएं, विवाह के लिए आर्थिक समस्याएं, इन सब समस्याओं को दूर करने के लिए मध्य प्रदेश शासन ने ये योजना जो है वो लेकर आई। ठीक है, यानी निशाक्त जन विवाह प्रोत्साहन, यानी इसी नाम से ये योजना, कोई पूछेगा किस नाम से, तो ये इसी नाम से इस योजना को जो है वो लाया गया है। तो ये एक आपको याद रखना है। अगला है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आर्थिक कल्याण योजना के तहत अनुसूचित जाति वर्ग के हितग्राही को बैंक द्वारा कितने रुपए तक का ऋण उपलब्ध कराया जाता है? ठीक है, स्वरोजगार और आर्थिक रूप से मतलब सेल्फ रिलायंस होने के लिए पचास हजार रुपए, एक लाख रुपए, दो लाख रुपए या पांच लाख रुपए। तो इसमें एक लाख रुपए तक का ऋण मिलता है, उस पर अनुदान भी मिलता है सरकार का, न्यूनतम ब्याज दरों पर यह उपलब्ध कराया जाता है, जिससे कि वो कम से कम स्वरोजगार से जुड़े, अपने आप को आर्थिक रूप से सशक्त करें और मुख्य धारा के साथ जो है वो जुड़ जाएं। तो इसलिए ये जो है वो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा भीमराव अंबेडकर आर्थिक कल्याण योजना संचालित की जा रही है, ये याद रखना। अगला है मध्य प्रदेश सरकार की मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना कब शुरू की गई? अब आप कहोगे कि ये प्रश्न आपने अननेसेसरी रख ली, हमसे बन जाता है, बन जाता है, लेकिन हमेशा ध्यान रखिएगा ऐसी योजनाओं में सन बहुत क्लैश होते हैं। क्यों होते हैं ध्यान से देखो, वहां 25 सितंबर भी लिखा है, 26 सितंबर भी लिखा है। अगर आप वहां लॉजिकली लगाओगे तो आप 25 सितंबर ही लगाओगे, क्योंकि आपको दीनदयाल उपाध्याय जी का जन्मदिन याद आ जाएगा, जबकि योजना शुरू हुई है 26 तारीख को। तो ऐसे क्वेश्चंस जो है वो हमेशा जो है वो गलत होते हैं। तो मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना 26 सितंबर 2020 को जो है वो शुरू की गई थी, जिसमें प्रधानमंत्री जो अगर कहा जाए जो आ, किसान कल्याण योजना थी, उसी प्रधानमंत्री किसान कल्याण योजना में मध्य प्रदेश शासन ने चार हजार रुपए और मिला दिए, यानी छह हजार रुपए वहां से मिल रहे थे सीमांत और स्मॉल फार्मर्स को, चार हजार राज्य सरकार ने दे दी। इस प्रकार एक प्रकार से किसान को साल में दस हजार रुपए की अब जो है वो अनुदान या सहायता राशि इसमें जो है वो मिलना शुरू हो गई। इसीलिए ये योजना का ये सन जो है वो पूछा जा सकता है, मतलब इसमें याद रखना कि कुछ ना कुछ आपसे पूछने वाला जो है वो क्वेश्चन है हेल्दी, तो ये इसका डेट जरूर याद रखिएगा, तब कुछ क्वेश्चन जो है वो गलत जो है वो ना हो जाए। ठीक है, चलिए अगले के ऊपर बढ़ते हैं। अब अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश शासन द्वारा संचालित योजनाओं के बारे में कौन सा कथन सही सम्मिलित नहीं है? गांव की बेटी योजना उच्च शिक्षा विभाग, देखिए उच्च शिक्षा मतलब बारहवीं के बाद का जो भी होगा वो हमेशा उच्च शिक्षा के अंतर्गत आएगा, है ना। स्कूल शिक्षा और उच्च शिक्षा यानी दो तरह के विभाग होते हैं, एक होता है उस स्कूल शिक्षा विभाग, एक होता है उच्च शिक्षा विभाग। तो ये उच्च शिक्षा विभाग से संबंधित योजना है, ये याद रखिएगा, ये पहली हो गई। प्रतिभा किरण योजना ये भी उच्च शिक्षा विभाग से ही संबंधित योजना है।
मंगल दिवस योजना स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग नहीं, ये महिला एवं बाल विकास विभाग, यानी ये वाला तो गलत ही हो गया। मंगल दिवस जो है वो महिला भी, इनके बारे में बता भी दूंगा, महिला एवं बाल विकास विभाग, ठीक है, यहां लिख देना, उससे संबंधित ये योजना है। दीनदयाल अंत्योदय उपचार योजना स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण के द्वारा संचालित योजना है। अब समझ लो, पहले तो आते हैं उच्च शिक्षा विभाग। तो देखो, गांव की बेटी योजना, प्रतिभा किरण योजना, विक्रमादित्य योजना, है ना। कोई पूछेगा गांव की बेटी, प्रतिभा किरण, विक्रमादित्य और क्रीड़ा अधिकारी योजना, ये सबसे इंपॉर्टेंट स्कीम्स हैं जो मध्य प्रदेश सरकार अभी चला रही है। जैसे गांव की बेटी योजना, अब गांव की बेटी योजना में क्या है कि जो भी मतलब अगर कहा जाए मध्य प्रदेश के अंदर, इसमें कोई जाति का वो नहीं, ध्यान रखिए ना, जाति का कुछ भी बंधन नहीं है, अनुसूचित जाति, जनजाति, ओबीसी, अन्य पिछड़ा सब इसमें आ जाएंगे। कन्याओं से संबंधित है, वो अगर उच्च शिक्षा के लिए शासकीय स्नातक स्तर में जाती हैं, ठीक है, तो उनको जो है वो अगर कहा जाए कि जो भी अगर कहा जाए आ, मतलब आ, संस्थान होगी उसमें उनको कुछ सरकार के द्वारा जो है वो लाभ दिया जाता है। जैसे बारहवीं के बाद अगर वो प्रथम श्रेणी उत्तीर्ण हो रही हैं तो पाँच सौ रुपये प्रति माह दस माह तक सरकार देती है, पाँच हजार रुपये की सहायता देती है। इंजीनियरिंग या मेडिकल है तो उसमें सात सौ पचास रुपये की सहायता मिलती है, साढ़े सात हजार रुपये मिलता है। ये गांव की बेटी योजना के अंतर्गत है। सेम प्रतिभा किरण योजना अगर मान के चलिए, लेकिन प्रतिभा किरण योजना जो है वो स्नातक स्तर के लिए ही है, ये ध्यान रखिएगा, पहला तो ये ध्यान रखिएगा। और गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों के लिए, ठीक है। इसमें क्या होता है, ये स्कॉलरशिप स्कीम्स हैं प्रतिभा किरण, जैसे बारहवीं आप उत्तीर्ण कर गए फर्स्ट डिवीजन में, जैसे अभी ये देखा ना बारहवीं में जिनके पिछहत्तर परसेंट आए तो उनको लैपटॉप योजना में लैपटॉप मिला है यहाँ पर। तो बारहवीं अगर फर्स्ट डिवीजन में उत्तीर्ण कर गए तो तीन सौ रुपए मिलते हैं प्रतिभा किरण में दस महीने तक, यानी तीन हजार रुपए वार्षिक सहायता। इंजीनियरिंग में सात सौ पचास यानी साढ़े सात हजार रुपए वार्षिक सहायता, लेकिन ये ठीक है बीपीएल फैमिलीज के लिए है, यानी अगर बीपीएल फैमिली में नहीं है तो इस योजना का जो है वो लाभ आप नहीं ले सकते हो। ऐसे ही शुल्क वापसी योजना भी हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट चलाता है, याद रखिएगा, ठीक है। आ, आपका पुस्तकालय व्यवस्था योजना भी हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट चलाता है। ये जितनी योजनाएं मैंने बताई ये सब हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट की हैं, यानी बारहवीं के बाद की बात की बात कर रहे हैं। एक होती है स्कूल शिक्षा विभाग, ठीक है, जैसे इंस्पायर एक अवार्ड आता है, कोई पूछेगा इंस्पायर अवार्ड सुना होगा वैसे आप लोगों ने, उसमें पांचवी, छठवीं, सातवीं, आठवीं जो है वो नौवीं, ये जो क्लास होती है इसमें सबसे ज्यादा जो नंबर लाते हैं बच्चे उनको पांच हजार रुपए की सहायता देते हैं, वो इंस्पायर अवार्ड। तो कोई पूछेगा इंस्पायर अवार्ड, ठीक है, या छात्र प्रोत्साहन योजना, ठीक है, या ऐसी और भी योजनाएं हैं जैसे गणवेश योजना, निःशुल्क गणवेश योजना, ये सब स्कूल शिक्षा विभाग की, तो ये याद रखिएगा। मंगल दिवस अब कोई महिला गर्भवती है, ठीक है, तो कोई महिला के गर्भवती होने के बाद जो गोद भराई होती है, बच्चे के जन्म के बाद आपको मालूम है छह माह तक तो बच्चे को हम माँ के दूध के अलावा कुछ भी पिलाने के लिए नहीं कहते। तो छह माह के बाद जब बच्चा पहली बार अन्नाप्राशन करता है, मतलब कोई उसको अनाज खिलाया जाता है, उस समय जो है कार्यक्रम जो है वो करा जाता है, उसको मंगल दिवस कहते हैं। और ये महिला एवं बाल विकास विभाग की योजना है। कोई पूछेगा भाई कौन सा विभाग इसको चला रहा है, तो इसमें बकायदा महिला एवं बाल विकास, देखो मध्य प्रदेश में महिलाओं, बच्चों और किशोरियों से संबंधित जो योजनाएं ज्यादातर चलती हैं, जितनी योजनाएं चलती हैं वो महिला एवं बाल विकास विभाग से चलती हैं। कौन कौन सी, मैं दो चार के नाम आपको बता देता हूँ। महिला एवं बाल विकास विभाग से जैसे उदिता योजना, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना आप पढ़ लेना, अभी भारत सरकार की, इसलिए मैंने इसमें नहीं रखी, ठीक है। मुख्यमंत्री महिला सशक्तिकरण योजना, ठीक है, आईसीडीएस इस क्लास में सबको मालूम होगा, समेकित बाल विकास योजना, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट जो स्कीम्स है वो सबको मालूम होगा। लाडली लक्ष्मी योजना, ठीक है, या स्वाधार गृह जो स्वाधार जो गृह योजना है, ये जितनी योजना है वो सब जो है वो कौन चला रहा है, ये सब चला रहा है महिला एवं बाल विकास विभाग। तो इसलिए ये योजनाएं मैंने बता दी कि किस विभाग से जो है वो संचालित होती है, जिससे क्या होता है कि अप्रोच हो जाती है कि यार इससे संबंधित है तो इसमें क्या होगा। जैसे सपोज मान के चलो वहां पर उदिता योजना आ गया, अब अपने को उदिता योजना के बारे में कुछ नहीं पता, लेकिन अपने को ये मालूम है कि यार महिला एवं बाल विकास विभाग से संबंधित है, तो अपना दिमाग चलेगा कि यार आंगनवाड़ी से संबंधित ही होगा, किशोरियों से संबंधित होगा या महिलाओं से, इससे कहीं ना कहीं कोई रिलेट, रिलेट होगी। तो जैसे उदिता योजना है तो किशोरी बालिकाओं से संबंधित योजना है, है ना, आंगनवाड़ियों के थ्रू चलती है वो योजना। तो लिंक तो कर सकते हो ना, हंड्रेड परसेंट नहीं आ सकते तो एटी परसेंट तक तो पहुंच सकते हैं ना कहीं ना कहीं। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सी योजना जनजातीय समुदाय के लिए संचालित नहीं की जाती? आकांक्षा योजना बिल्कुल की जाती है। बारहवीं की जो बच्चे, बारहवीं जो पास बच्चियां होती हैं, बच्चे होते हैं ट्राइब, ट्राइबल कम्युनिटी के, उनको जैसे नीट है, क्लैट है, ठीक है, जेई है आदि के एग्जाम्स के लिए सरकार स्कॉलरशिप देती है और उसमें बच्चे क्वालिफाई भी होते हैं। जैसे अभी मुख्यमंत्री जी ने एक ट्वीट भी किया था, एक बच्ची ने नीट का एग्जाम क्वालिफाई किया था, वो बेगा ट्राइब से थी, उसका उन्होंने ट्वीट भी किया था मुख्यमंत्री जी ने। तो ये योजना मेधावी विद्यार्थी योजना, ये भी जो है वो जनजातीय समुदाय से संबंधित। विक्रमादित्य योजना इस, इससे संबंधित नहीं। विक्रमादित्य योजना उच्च शिक्षा विभाग की योजना है और ये योजना जो है वो सामान्य वर्ग के लिए, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। ये कोई पूछेगा कि किसके सामान्य वर्ग की गरीबी रेखा से नीचे जो जीवन यापन कर रहे हैं बच्चे।
उनके लिए जो है वो ये योजना जो है वो हायर एजुकेशन से संबंधित है, ये याद रखिएगा। कन्या साक्षरता प्रोत्साहन योजना, ये तो अभी ऐसे ही मध्य प्रदेश सरकार जो है वो चला रही है जनजातीय क्षेत्रों में, ठीक है। यानी इतनी योजनाएं ये ट्राइब्स है। और ये वाली जो अभी जो मैं बता रहा हूँ कन्या साक्षरता प्रोत्साहन योजना के बारे में आ जाए तो इसको तो याद ही रखना, क्योंकि ये इसी अभी चल रही है, इसके ऊपर सरकार अभी ऐड वगैरह भी कर रही, दो एक आकांक्षा के ऊपर ऐड कर रही, ठीक है। यहाँ पर तो आकांक्षा योजना में तो आ, सरकार ने जो ऐड कर रही उसका क्वेश्चन MPPSC पिछली बार पूछ चुकी है एग्जाम में, तो आकांक्षा योजना तो जो है नहीं आएगी। कन्या साक्षरता प्रोत्साहन योजना में बता देता हूँ, जो ड्रॉप आउट रेट होता है ना, यानी बच्चा एक समय के बाद स्कूल नहीं जाता, उसको कैसे कम करें, तो उन्होंने ये कहा कि दसवीं उत्तीर्ण करने के बाद अगर कोई लड़की ग्यारहवीं में प्रवेश लेती है, लेकिन वो अनुसूचित जनजाति से होना चाहिए, तो उसको हम तीन हजार रुपए की प्रोत्साहन राशि देंगे। इससे क्या होगा कि वो जो दसवीं के बाद जो ड्रॉप आउट रेट है, ड्रॉप आउट रेट का मतलब होता है कि कितने बच्चे स्कूल नहीं जा रहे, वो ड्रॉप आउट रेट आ गया यहाँ पर, वो ड्रॉप आउट रेट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो ड्रॉप आउट रेट को यानी ग्यारहवीं बारहवीं यानी दसवीं के बाद ग्यारहवीं बारहवीं ना पढ़े, उसको कम कैसे करें कि भैया वो कम से कम एडमिशन ले ले, तो हमने कन्या साक्षरता प्रोत्साहन योजना जो है वो शुरू कर दी। उसमें तीन हजार रुपए की हम क्या देने लगे, वो बच्ची को प्रोत्साहन राशि देने लगे। तो उनके माता पिता को लगा कि यार एक प्रोत्साहन राशि मिल रही है और ये, ये हमारे लिए जो है वो ए, मतलब इससे हम उसकी पढ़ाई जो है वो क्या कर सकते हैं, कंटिन्यू आगे जारी रख सकते हैं। तो इस दिशा में ये योजना है। तो विक्रमादित्य योजना याद रखिएगा, सामान्य वर्ग के गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों के लिए विक्रमादित्य योजना। बाकी तीनों के बारे में मैंने आपको बता दिया। छात्र गृह योजना का संचालन किया जा रहा है पिछड़ा वर्ग एवं अल्पसंख्यक के विद्यार्थियों के लिए, अनुसूचित जाति के विद्यार्थियों के लिए, अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थियों के लिए, सामान्य वर्ग के आर्थिक रूप से कमजोर विद्यार्थियों के लिए। तो आंसर जो है वो पिछड़ा वर्ग एवं अल्पसंख्यकों के विद्यार्थियों के लिए छात्र गृह योजना, इसमें ध्यान रखिएगा। ऐसे भी मध्य प्रदेश में पिछड़ा वर्ग एवं अल्पसंख्यकों के लिए जो आ, स्कीम है वो एक साथ ही चल रही है। ये मध्य प्रदेश शासन एक ही साथ चलाती, पिछड़ा वर्ग एवं अल्पसंख्यक कल्याण विभाग एक ही जो है वो मिनिस्ट्री देखती है। तो उसमें जो है वो छात्र गृह योजना आती है। अभी कोई पूछ ले कि किससे संबंधित है, क्योंकि पिछड़ा वर्ग से संबंधित जो है वो बहुत सारी योजनाएं तो नहीं, लेकिन जैसे अगर कहा जाए मेधावी विद्यार्थी पुरस्कार योजना है 2010 में लागू की गई थी पिछड़ा वर्ग के बारे में, उसमें दसवीं में सर्वाधिक अंक लाने वाले विद्यार्थियों को पांच हजार रुपए का पुरस्कार दिया जाता है, बारहवीं में लाने वाले को दस हजार रुपए का जो है वो पुरस्कार दिया जाता है। वो मेधावी विद्यार्थी पुरस्कार योजना है पिछड़ा वर्ग के लिए, ठीक है, वो एक योजना चल रही। और ऐसी ये योजना जो अभी मैंने बता दी वो छात्र गृह। तो छात्र गृह में होता क्या है, भाई उसके पास रहने की जगह नहीं है, मतलब पोस्ट मैट्रिक विद्यार्थी जो है रहने की जगह नहीं है, तो सीधी सी बात वो अपनी पढ़ाई कंटिन्यू कर पाएगा। तो सरकार कह रही है कि यार पढ़ाई को कंटिन्यू करना है तो हम क्या करेंगे, एक तो छात्रावास देंगे यहाँ पर अगर कहा जाए, दूसरा अगर कहा जाए सरकार इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है छात्र गृह योजना के तहत प्रति छात्र एक हजार रुपए की सहायता राशि प्रति माह सरकार देती है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। मतलब कोई पूछे छात्र गृह योजना के तहत कितने रुपए की राशि सरकार के द्वारा जो है वो दी जाती है, तो एक हजार रुपए की छात्र जो राशि जो है वो अगर कहा जाए उसको दी जाती है। निवास स्थान पर जो है वो रहने की सुविधा सरकार उसको मुहैया करा कि वहीं रहे। तो ये एक क्वेश्चन जो है वो हो सकता है। चलिए अगली योजना के ऊपर बढ़ते हैं, देखते हैं अगली योजना जो है वो क्या कहती है। अब अगला जो है वो है मध्य प्रदेश शासन के द्वारा निम्न में से किस रोग के प्रति जागरूकता हेतु सांस अभियान शुरू किया गया है। ठीक है, कोविड नाइनटीन, निमोनिया, मलेरिया, टीबी। तो इसमें जो है वो आंसर आपने को जो है वो याद रखना है कि ये जो है वो प्रोग्राम शुरू किया गया है निमोनिया के लिए। पहले तो समझ लीजिएगा कि ये प्रोग्राम है क्या। देखिए पांच फरवरी 2021 को या फरवरी एग्जैक्टली कई जगह इसमें डेट थोड़ी अलग अलग मिलती है, लेकिन पांच फरवरी ज्यादातर जगह मिला। फरवरी 2021 में मध्य प्रदेश शासन ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया सांस। इसका फुल फॉर्म यहाँ पर लिख रहा हूं मैं, है ना, जिससे आपको कम से कम ये समझ पड़े। सांस का मतलब था सोशल, यहाँ पूरा लिख दे रहा हूं, सोशल अवेयरनेस, ठीक है, and action to neutralise pneumonia. Pneumonia में पी साइलेंट होता है, ठीक है, पूरा लिख लेना, निमोनिया सक्सेसफुली, यहां लिख दे रहा हूं सक्सेसफुली। अब पूरा लिख लेना यार, है ना, अब क्या होता है लिखने में समय जाता है एग्जैक्टली। सक्सेसफुली यानी social awareness and action to neutralise pneumonia successfully, ये प्रोग्राम शुरू किया। देखो हम सब जानते हैं निमोनिया एग्जैक्टली एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है और स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी उसका बैक्टीरिया है और बहुत खतरनाक है, बच्चों के लिए तो बहुत खतरनाक है। ऑलरेडी आपने मिशन इंद्रधनुष का नाम सुना होगा, उसमें निमोनिया की वैक्सीन भी है, पीसीवी वैक्सीन बोलते हैं उसको। कोई पूछेगा कि कौन सी अभी वैक्सीन चल रही है तो उसको पीसीवी के नाम से ज्यादा जाना जाता है, पीसीवी सेवन भी बोलते हैं। तो खुद भारत सरकार मिशन इंद्रधनुष में भी जगह दे रही, तो मध्य प्रदेश सरकार भी एक अवेयरनेस कार्यक्रम चला रही कि यार कम से कम आप अवेयर हो, निमोनिया के प्रति वैक्सीन लगवाओ, बुनियादी जानकारी हासिल करो जिससे बच्चे की जान को बचाया जा सके और निमोनिया के समय क्या एक्शन लिया जाए, क्या काम कदम उठाया जाए, उससे हम बच्चे को बचा सके। इस दिशा में ये एक बड़ा अच्छा जो है वो कदम है। तो आप ये याद रखिएगा फरवरी 2021 में ये शुरू हुआ था, ठीक है। तो अभी ज्यादा समय नहीं हुआ, तो नई स्कीम में ही इसको जो है वो जगह देना पड़ेगी।
अगला है मध्य प्रदेश शासन द्वारा संचालित योजनाओं के संदर्भ में कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? लाडो अभियान, बाल विवाह की रोकथाम, बिल्कुल सही है। बाल विवाह को रोकथाम के लिए लाडो स्कीम शुरू करी, पंचायतों के माध्यम से इसका क्रियान्वयन भी करा रही है। उदिता यो, योजना जो है वो अगर कहा जाए, माहवारी स्वच्छता, समुचित माहवारी प्रबंधन, यानी माहवारी के समय जो समस्याएं होती हैं जैसे सैनिटरी पैड वगैरह के प्रति अवेयर करना आदि में उदिता योजना जो है वो मध्य प्रदेश सरकार चलाती है। जैसे एक सिंपल सी लॉजिक है, आपने वो पिक्चरों के पहले ऐड देखा होगा अक्षय कुमार का, एक सैनिटरी जो है वो पैड का जो है वो ऐड करते हैं अक्षय कुमार, वो कहीं ना कहीं स्वच्छता से संबंधित ही, क्योंकि अगर बुनियादी बेसिक चीजें जो है वो जानकारी हो तो उसका जो है वो फायदा जो है वो मिलता है। तो उदिता योजना इस दिशा में जो है वो एक अच्छा जो है वो कदम है। लालिमा महिलाओं में, गर्भवती मतलब महिलाओं में, धात्री माताओं में और किशोरियों में बहुत ज्यादा खून की कमी होती है। तो मध्य प्रदेश सरकार तो ऐसे भी weekly iron and folic acid supplement scheme चलाती है, ध्यान रखिएगा। खून की कमी के लिए फॉलिक एसिड की गोली सबसे जो है वो इम्पोर्टेंट जो है वो मानी जाती है। आप भी ऐसे भी अगर गर्ल्स कोई इसको मैसेज को मतलब इस वीडियो को देख रही है तो वो डॉक्टर से कंसल्ट करके ऐसे भी फॉलिक एसिड की गोली तो आप नॉर्मल बिना डॉक्टर के भी खा सकते हो, बहुत इशू नहीं है फॉलिक एसिड वीकली अगर एक या दो टैबलेट्स ली जाए, क्योंकि वो और फॉलिक एसिड एसिड नहीं होता टेक्निकली, उसको विटामिन बी नाइन को ही जो है वो फॉलो फॉलिक एसिड कहा जाता है। जैसे कोई पूछेगा कि फॉलिक एसिड क्या विटामिन है, तो answer yes, vitamin B nine का ही नाम फॉलिक एसिड है, ये याद रखिएगा। तो लालिमा योजना चल रही, उषा किरण योजना, पोषण आहार संबंधी योजना, ये बिल्कुल गलत है। एग्जैक्टली क्या हुआ, घरेलू हिंसा जो थी उसकी रोकथाम के लिए एक एक्ट बनाया 2005 में, घरेलू हिंसा अधिनियम। यानी ये तो गलत हो गया, पहले मैं यहाँ गलत कर दूं क्योंकि इसका संबंध किससे है, घरेलू हिंसा। यहाँ लिख दे रहा हूं मैं, घरेलू हिंसा। तो घरेलू हिंसा की रोकथाम के लिए घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम हमने 2005 में बनाया। अधिनियम के क्रियान्वयन के लिए हमने नियम बनाए 2006 में, यानी नियम कब बनाए 2006 में, अधिनियम कब बनाया 2005 में। तो मध्य प्रदेश शासन को लगा कि इसकी जानकारी कैसे मिलेगी महिलाओं को, बच्चों को, 18 साल तक के सभी बच्चे आ जाते हैं, उनकी जानकारी कैसे मिलेगी। तो 1 अप्रैल 2007 को, 1 अप्रैल 2007 को मध्य प्रदेश सरकार ने एक योजना शुरू करी। अभी भी है वो योजना, ऐसा नहीं, उस योजना का नाम जो है वो है आपका उषा किरण योजना। और ये जो योजना है वो कई योजनाओं के साथ चल रही है, जैसे वन स्टॉप जो सेंटर बनाए गए वो भी इसी योजना से जुड़े हुए कि अगर किसी महिला के साथ कोई ऐसा अपराध होता है तो एक ही जगह उसको सब सुविधाएं जो है वो मिल जाएं। घरेलू हिंसा में कोई भी हिंसा से पीड़ित महिलाओं को पूरी काउंसलिंग यानी विधि की सहायता, चिकित्सा सहायता, उसको अस्थायी आश्रय, पुलिस जो है वो अगर कहा जाए पुलिस की सहायता, ये सब वन स्टॉप सेंटर, इसको सखी बोलते हैं मध्य प्रदेश में, ध्यान रखना। एक और एक अच्छा क्वेश्चन दे दिया मैंने तुमको, वन स्टॉप सेंटर को क्या कहा जाता है? सखी। सब एक जगह वन स्टॉप मतलब एक ही जगह ऑलमोस्ट जितनी अगर कहा जाए जो चीजें मिल सकती हैं उस उस समय, जैसे उसके साथ घरेलू हिंसा हुई तो उसको उस समय पुलिस की भी काउंसलिंग चाहिए, विधि की भी चाहिए, हॉस्पिटल भी चाहिए। तो मध्य प्रदेश सरकार ने इसी के तहत, ये उषा किरण के तहत ही वन स्टॉप सेंटर सखी जो है वो शुरू किए और बढ़िया जो है वो सखी सेंटर जो है वो आ, काम कर रहे हैं। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट जो है वो क्वेश्चन हमारा हो सकता है। अगला है मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना के तहत अनाथ बच्चों को कितने रुपए प्रति माह की सहायता उपलब्ध कराई जाएगी? दो हजार, तीन हजार, चार हजार, पांच हजार। तो इसका आंसर जो है वो है पांच हजार। एक्चुअल क्या हुआ कि कोविड के दौरान माता पिता को खो चुके बच्चों को कैसे हम उच्च शिक्षा से जोड़ेंगे, ठीक है, इन सब के लिए ये मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना में जो है वो प्रावधान किया गया। जैसे हायर एजुकेशन से संबंधित जो कोर्सेज हैं उसको कैसे चलाया जाए, उसके लिए जो है वो इसमें प्रोविजन किया गया। तो इस तरह से जो है वो योजनाएं चल रही। और भी बहुत सारी योजनाएं मध्य प्रदेश चला रही है, जैसे ट्राइब्स जनजातियों के लिए सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना, ठीक है, जैसे मान के चलिए कोई बच्चा है वो अगर संघ लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा उत्तीर्ण कर लेता है तो चालीस हजार, मुख्य उत्तीर्ण कर लेता है तो साठ हजार, साक्षात्कार के बाद जो है वो अगर कहा जाए कि सफल होने पर फिर उसको पचास हजार ऐसे उसको दिया जाता है। ऐसी लोकसभा के आयोग में भी जो है वो प्रावधान है, लेकिन अमाउंट जो है वो कम है। कन्या साक्षरता प्रोत्साहन योजना मैंने आपको जो है वो बताई थी। और भी बहुत समय, ठीक है, जैसे प्रतिभा किरण योजना जो भी आपको बताया, जनजातियों के लिए भी प्रतिभा योजना, वहां प्रतिभा किरण नहीं है, उसका नाम है प्रतिभा योजना। जैसे मान के चलिए अगर कहा जाए कि आ, कोई पाठ्यक्रम है और उसमें वो सफल होती है जनजातीय समुदाय का कोई बच्चा, जैसे suppose JEE, AIIMS, NDA, CLAT आदि में जो है वो अगर कहा जाए कि प्रवेश ले रहा है राष्ट्रीय संस्थानों में सफल होने के बाद, तो उसको पचास हजार रुपए की प्रोत्साहन राशि सरकार दे देती है। ऐसी बहुत सारी योजनाएं हैं। तो और भी योजनाएं हैं, लेकिन उसके लिए एक और वीडियो बनाएंगे तो उसमें बाकी योजनाओं को कवर करेंगे। इसमें कोशिश करी जो मुख्य मुख्य योजनाएं थी वो इसमें कवर करी। तो बहुत शुभकामनाएं, उम्मीद है आपको बहुत अच्छा से समझ पड़ा होगा। चीजें छोटी छोटी जो पॉइंट्स बताए गए हैं उनको जरूर कॉपी में नोट कर लीजिएगा, वो गलत हो सकते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन बताया था कि लाडली लक्ष्मी 2.0 कब शुरू हुई, ये सबको पता है कि 8 मई, लेकिन लाडली लक्ष्मी उत्सव अगर आ जाएगा 2 मई से 11 मई, तो वो बहुत सारे बच्चों का जो है वो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो उसको हम कैसे याद रखें उसके लिए तो अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए। बस ये अनुरोध कर सकता हूँ कि सब्सक्राइबर जितने बढ़ेंगे उतना एक मनोबल भी बढ़ता है उससे, और लगता है कि हम जो प्रयास कर रहे हैं वो सही दिशा में कर रहे हैं। दूसरा, आप सबसे एक और अनुरोध है कि जो आप मतलब मैसेज करते हो, कोई भी आप मैसेज करते हो मुझे, तो कोशिश करिए कि सेम मैसेज अगर किसी ने करा है तो उसमें अगर डिस्क्रिप्शन में मैंने कोई चीज लिखी तो उसको एक बार जरूर देख लिया कीजिए आप, है ना। तो बहुत धन्यवाद आप सबको, शुभकामनाएं और उन्नति कीजिए, इसी तरह से जुड़े रहिए। कुछ आप वीडियो की फ्रिक्वेंसी अब एक या दो दिन में आपकी बहुत तेजी से बढ़ा देंगे। धन्यवाद।